Hello everyone, welcome to Knowledge Mall. तो आज की जो वीडियो है वो है थोड़ी खास, क्योंकि आज से मैं कुछ नया स्टार्ट कर रही हूँ आप लोगों के लिए, क्योंकि काफ़ी सारे कमेंट भी आ रहे थे। उन सा, उन सारे कमेंट को देखने के बाद मैंने सोचा कि जल्द से जल्द ये स्टार्ट कर दिया जाए। तो बिना आप लोगों का टाइम वेस्ट करते हुए मैं बता रहा बता रही हूँ आप लोगों को कि आज से जो स्टार्ट हो रहा है पहले की तरह बिल्कुल फोर्टी क्वेश्चन का एमसीक्यू सेट आज से मैं ला रही हूँ BSSC मेन्स, बिहार दरोगा और Bihar Police के लिए, और आने वाली जितने भी वैकेंसीज हैं उन सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आज से 40 क्वेश्चन का एमसीक्यू सेट स्टार्ट हो रहा है, चैनल से फटाफट से जुड़ जाइए और ये आपको अब से कंटिन्यू देखने को मिलेगा, क्योंकि BSSC मेंस का भी एग्जाम आपको अगर जो कैंसिल हुआ है वो पेपर का पीटी हो जाने के बाद डेढ़ से दो महीने के बाद आपका मेंस का भी एग्जाम हो जाएगा। और बिहार दरोगा और Bihar Police की वैकेंसीज बहुत अच्छी आ रही है, तो उनके लिए आप अभी से जुड़ जाइए ताकि आपको आपका सिलेक्शन पक्का हो सके। तो इसके लिए जुड़ जाइए। ये 40 क्वेश्चन का जो एमसीक्यू टेस्ट है ये आपको इवनिंग के टाइम में मिल जाया करेगा। तो चलिए बिना टाइम को वेस्ट करते हुए आज देखते हैं हम लोग 40 क्वेश्चन का एमसीक्यू टेस्ट।
क्वेश्चन है पहला कि मानव नेत्र में आयरिस के कार्य के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, यह नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है। कॉर्निया के पीछे एक अपारदर्शी झिल्ली का पर्दा होता है जिसे कि परितारिका या आयरिस कहते हैं। आयरिस का कार्य आंख में जाने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करना है। एम्फिसाइमा निम्नलिखित में से किसे प्रभावित करता है? आंसर है ऑप्शन बी, फेफड़ा को। एम्फिसाइमा मुख्यतः धुआं के संपर्क में सबसे अधिक रहने वाले या फिर सिगरेट पीने वालों को यह प्रभावित करता है। यह रोग फेफड़े में वायुकोष्ठ को क्षतिग्रस्त कर देता है। निम्नलिखित में से किस प्राकृतिक पदार्थ में लोहा विद्यमान होता है? आंसर है ऑप्शन डी, मायोग्लोबिन में। क्लोरोफिल का आवश्यक घटक मैग्नीशियम होता है। कैरोटीन एक प्रकार का प्रोटीन होता है। मायोग्लोबिन स्तनियों के पेशियां पेशीय ऊतक में पाए जाने वाले प्रोटीन होते हैं और इसमें लोहा इसका मुख्य घटक है। निम्नलिखित में से कौन हैदराबाद के स्वतंत्र राज्य का संस्थापक था? आंसर है ऑप्शन डी, चिनकिलिच खां। हैदराबाद के स्वतंत्र राज्य की स्थापना 1724 में चिनकिलिच खां उर्फ निजाम उल मुल्क ने की थी। मेरियाना खाई किस महासागर तल में स्थित है? आंसर है इसका ऑप्शन ए, पश्चिमी प्रशांत महासागर में। मेरियाना खाई पश्चिमी प्रशांत महासागर में मेरियाना द्वीप समूह के पूर्व में स्थित विश्व का सबसे गहरा मरियाना सॉरी महासागरीय गर्त है। निम्नलिखित में से कौन सी महासागरीय धारा हिंद महासागर से संबंधित है?
आंसर है ऑप्शन सी, अगुल्हास धारा। फ्लोरिडा धारा ये अटलांटिक महासागर, कनारी कनारी धारा ये भी अटलांटिक महासागर की और क्यूराइल धारा ये प्रशांत महासागर की जलधारा है। सरंजामी प्रथा किससे संबंधित थी? आंसर है इसका ऑप्शन ए, मराठा भूराजस्व प्रथा से। मराठा काल में सरंजामी प्रथा भूराजस्व प्रशासन से संबंधित थी। इस काल में मराठा जागीरदारों को सरंजामी भूमि उनके निर्वहन के लिए प्रदान की जाती थी। भारत के संविधान में लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए व्यवस्था की गई है। आंसर है इसका ऑप्शन ए, अनुच्छेद 330 में। आरोग्य सेतु ऐप भारत में किस दिन लागू किया गया था? आंसर है ऑप्शन बी, 2 अप्रैल 2020 को। भारत में 2 अप्रैल 2020 को कोविड 19 महामारी के प्रसार को रोकने की कोशिशों में Aarogya Setu mobile app launch किया गया, जिसका उद्देश्य ब्लूटूथ पर आधारित किसी से संपर्क साधने, संभावित हॉटस्पॉट्स का पता लगाने और कोविड 19 के बारे में प्रासंगिक जानकारी प्राप्त करना था। फ्लोएम एक ऊतक है जो निम्नलिखित में से किस में पाया जाता है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, पादपों में। भारत में प्रवाल भित्ति के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र निम्नलिखित में से किस राज्य या संघ राज्य क्षेत्र में है? आंसर है इसका ऑप्शन डी, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। हाल ही में भारत ने अपना पहला द्रव दर्पण दूरबीन लिक्विड मिरर टेलीस्कोप कहाँ स्थापित किया है? आंसर है ऑप्शन बी, उत्तराखंड में। उत्तराखंड के नैनीताल में स्थित देवस्थल वेधशाला परिसर में भारत ने अपना पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप स्थापित किया है। मानव शरीर में वसा किस ऊतक में जमा होता है? आंसर है ऑप्शन ए, एडिपोज ऊतक में। स्थिरता के साथ विकास के उद्देश्य से निम्नलिखित में से कौन सी पंचवर्षीय योजना शुरू की गई थी? आंसर है ऑप्शन सी, चौथी पंचवर्षीय योजना। स्थिरता के साथ विकास के उद्देश्य का संबंध चौथी पंचवर्षीय योजना से है। भारत में चौथी पंचवर्षीय योजना 1969 से 1974 तक लागू की गई थी। यह अशोक रुद्र मेनन मॉडल पर आधारित योजना थी। इस योजना का मुख्य उद्देश्य स्थिरता के साथ विकास करना और आर्थिक आत्मनिर्भरता की प्राप्ति करना था। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से कौन सा संशोधन भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों के पुनर्गठन को संवैधानिक रूप से बदलने के बदलने के प्राथमिक उद्देश्य के साथ पारित किया गया था?
आंसर है ऑप्शन ए, सातवां संशोधन। भारत के संविधान में सातवां संशोधन भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों के पुनर्गठन को संवैधानिक रूप से सांकेतिक शब्दों में बदलने के प्राथमिक उद्देश्यों के साथ पारित किया गया था। हेमिस महोत्सव किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन सी, लद्दाख में। दलखाई नृत्य किस प्रांत का एक लोक नृत्य है? आंसर है ऑप्शन बी, उड़ीसा का। चाबहार बंदरगाह कहाँ स्थित है? आंसर है ऑप्शन डी, ओमान की खाड़ी में। नाटो के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? आंसर है ऑप्शन डी, कोई नहीं। नाटो अमेरिकी नेतृत्व का एक सैन्य संगठन है। इसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को हुई थी। इसके वर्तमान देशों की संख्या 30 है। मार्च लाइन शब्द मार्च लाइन शब्द किस खेल से संबंधित है? आंसर है इसका ऑप्शन ए, कबड्डी से। राज्य विधान परिषद के कितने सदस्य विधानसभा द्वारा चुने जाते हैं? आंसर है इसका ऑप्शन ए, एक तिहाई सदस्य। डॉक्टर भीमराव आंबेडकर संविधान सभा में कहां से चुने गए थे? आंसर है ऑप्शन डी, पश्चिम बंगाल से। कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत 1946 में संविधान सभा के निर्वाचन में भीमराव आंबेडकर सर्वप्रथम मुंबई से शेड्यूल कास्ट फेडरेशन के उम्मीदवार के रूप में थे, किंतु वह यह चुनाव हार गए। भीमराव आंबेडकर जैसे योग्य और प्रतिभाशाली व्यक्ति का संविधान सभा में योगदान और भूमिका के लिए उन, उसका संविधान सभा का सदस्य होना आवश्यक था। इसी को मद्देनजर रखते हुए फिर से मुस्लिम लीग के सहयोग से बंगाल से उम्मीदवार बनाया गया और वहां से वह विजयी रहे। हमारी आंख का कौन सा भाग पराबैंगनी बी विकिरण का अवशोषण करता है? हमारी आंख का कौन सा भाग पराबैंगनी बी विकिरण का अवशोषण करता है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, कॉर्निया। निम्नलिखित में से भारत का पहला नगर निगम कहाँ स्थापित हुआ था? आंसर है इसका ऑप्शन ए, मद्रास में। भारत में पहले नगर निगम की स्थापना पूर्व प्रेसिडेंसी नगर मद्रास में 1688 ईस्वी में की गई थी। नाभिक के अतिरिक्त कोशिका के किस कोशिकांग में डीएनए होता है?
आंसर है इसका ऑप्शन बी, माइटोकॉन्ड्रिया में। नाभिक के अतिरिक्त माइटोकॉन्ड्रिया तथा हरित लवक में डीएनए पाया जाता है। ग्रैंड कैनियन किस नदी पर स्थित है? आंसर है ऑप्शन डी, कोलोराडो नदी पर। ग्रैंड कैनियन घाटी संयुक्त राज्य अमेरिका के एरिजोना राज्य से होकर बहने वाली क्लोरो, क्लोरेडो नदी की धारा से बनी तंग घाटी है। निम्नलिखित में से कौन सुरक्षा पर कैबिनेट समिति का सदस्य नहीं है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, कानून मंत्री। कैबिनेट कमेटी सिक्योरिटी में प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री, गृह मंत्री, वित्त मंत्री एवं विदेश मंत्री शामिल हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव का कार्यालय क्या कहलाता है? आंसर है ऑप्शन डी, सचिवालय। अरब लीग का गठन कब हुआ था? आंसर है ऑप्शन ए, 22 मार्च 1945 को। अरब लीग का गठन 22 मार्च 1945 को एक चार्टर पर हस्ताक्षर करने के बाद हुआ था। मिस्र, इराक, जॉर्डन, लेबनान, सऊदी अरब और सीरिया जैसे छह सदस्यों के साथ काहिरा में इसकी स्थापना की गई थी। भिन्न भिन्न तत्वों के ऐसे परमाणु जिनकी परमाणु संख्या तथा द्रव्यमान संख्या दोनों अलग-अलग होती है किंतु उसमें उपस्थित न्यूट्रॉनों की संख्या समान होती है कहलाती है। आंसर है ऑप्शन सी, समन्यूट्रॉनिक। अवदान साहित्य किस धर्म से संबंधित है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, बौद्ध धर्म से। संयुक्त सॉरी संस्कृत भाषा में रचित बौद्धों का चरित्र प्रधान साहित्य ये अवदान साहित्य कहलाता है। राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? आंसर है ऑप्शन सी, नई दिल्ली में। निम्नलिखित में से किस कवक से विटामिन बी बारह का संश्लेषण किया जाता है? आंसर है ऑप्शन बी, स्ट्रेप्टोमाइसीज ग्रीसिकस के द्वारा। कवक के, कवक से कई प्रकार के विटामिन का संश्लेषण किया जाता है। स्ट्रेप्टोमाइसीज ग्रीसिकस से विटामिन बी बारह का, यीस्ट से विटामिन डी का तथा अस्विया गोसिपी द्वारा विटामिन बी टू का संश्लेषण किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है? आंसर है ऑप्शन डी। दिया गया है कि यहाँ पर गढ़वाल राज्य के संस्थापक उपेंद्र राज, यहाँ पे सॉरी ये पे राज है और ये संस्थापक दिए गए हैं, तो ये जो मिलान है ये गलत है क्योंकि गढ़वाल वंश के जो संस्थापक थे वो थे चंद्रदेव। बाकी के ऑप्शन सही है, चोल का विजयालय, चंदेल का नन्नुक चंदेल और पल्लव का सिंह विष्णु। दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध था।
आंसर है ऑप्शन बी, निर्वाचन सुधारों से। 2011 में लोकायुक्त विधेयक पारित करने वाला प्रथम भारतीय राज्य कौन सा है? आंसर है ऑप्शन सी, उत्तराखंड। भारत के संविधान के नौवें भाग के अधीन पंचायती राज व्यवस्था किन राज्यों में लागू नहीं होती? आंसर है ऑप्शन सी, नागालैंड, मेघालय तथा मिजोरम में। कांगेर वैली नेशनल पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? आंसर है ऑप्शन सी, छत्तीसगढ़ में। विद्युत ऊर्जा की वाणिज्यिक यूनिट किलोवाट घंटा है जो बराबर है। आंसर है ऑप्शन ए, तीन दशमलव छह गुने दस पर पावर छह जूल। पंद्रह से उनतीस दिसंबर 2022 को बिहार सरस मेला 2022 का आयोजन कहाँ किया गया था? आंसर है ऑप्शन बी, पटना में। पटना के गांधी मैदान में बिहार सरस मेला का आयोजन किया गया था। तो ये थे 40 क्वेश्चन का सेट। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।